वज़वदेशी अंदोलन क्या चलाना है अपने गाउं में विदेशी कंपनियों की सबसे ज़्यादा बिकने वाली जो चीज है वह रासाइनिक खाद जिसको हम यूरिया कहते है, डियपी कहते है, सुपर फॉस्फरिट कहते है और रासाइनिक कीट नाशक जिसको एंडोसलफान कहते है, मेलाथियान कहते है, पराथियान कहते है, बेंजीन हेकसाट्लॉराइड कहते है तो ये विदेशी कमपनियों के कीट नाशक और रासा निक खाद ये किसानों के बीच में सबसे ज़्यादा खरीदी जाती है और एक साल में 4,80,000 करोड रुपई की खरीदी जाती है रासा निक खाद और कीट नाशक मने हमारे किसान हर साल रासाइनिक खाद और कीपनाशक खरीद कर विदेशी कमपनियों को 4,80,000 क्रोड रुपई दे रहे हैं ये भी हम को बचाना है तो क्या करना है किसानों को समझाना है जाकर गाउं गाउं में कि भाईया ये रासाइनिक खाद विदेशी है ये मत डालो तो किसान पूछेगा क्या डाले तो उससे को गोबर की खाद डालो ये रासाइनिक खाद मत डालो तो किसान पूछेगा जी गोबर की खाद में फाइदा कम है रासाइनी खाद में फाइदा जादा है तो उसको बड़े प्रेम से समझाना है कि गोबर की खाद में ही फाइदा जादा है रासाइनी खाद में फाइदा तो बहुत कम है क्योंकि रासाइनी खाद बहुत महंगी मिलती है पहले एक कट्टा रासाइनिक खाद मिलती थी 70 रुपई में अब एक कट्टा रासाइनिक खाद मिलती है पौने 300 रुपई में 300 रुपई में साड़े 300 रुपई में और कभी-कभी ब्लैक हो जाए तो 500 रुपई में यूरिया और हर साल कीमत बढ़ती जाती है क्यों? क्योंकि ये रासानिक खाद बनती है उन वस्तुवाँ से जिनको पेट्रोलियम प्रोडिक्ट्स कहा जाता है और सारे पेट्रोलियम प्रोडिक्ट्स जिसको नैफ्था कहते है वो विदेशों से आता है इसका पैसा पूरा विदेश में जाता है किसानों को समझाईए ये कि बहुत महेंगी पढ़ती है और इसकी महेंगाई पता है दूसरी क्या है एक बार आपने खेत में एक कटा यूरिया डाल दिया तो अगली बार दो कटा डालना पड़ेगा दो बोरे डालना पड़ेगा और एक बार दो बोरे पड़ गया तो अगली बार तीन बोरे डालना पड़ेगा एक बार तीन पड़ गया तो फिर चार बालना पड़ेगा हर बार बढ़ता ही जाता है बढ़ता ही जाता है खर्चा बढ़ता जाता है और मालमें रासा निखाद बहुत गरम होता है गरम रासा निखाद यूरिया डियेपी आप डालते हैं मिट्टी पूरी चटक जाती है गरमी के कारण तो पानी जादा देना पड़ता है गोबर की खाद लगाके खेबी करें तो गेहों की फसल लिने में तीन पानी लगता है यूरिया डियेपी डालकर अगर गेहों की केती करें तो पाँच-छे बार पानी लगाना पड़ता है पानी का खर्चा बढ़ जाता है और पानी का खर्चा बढ़ेगा तो पानी तो जमीन में से निकालना पड़ता है जमीन से ज़्यादा पानी निकाल के आप खेतों में डालते रहेंगे तो पानी का त्यल नीचे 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 होता चला जाता है पहले पानी 25-30 फुट पे मिलता था, अब पानी 900 फुट तक नहीं मिलता केतों में तो खिसानों को समझाईए कि यूरिया डालने से बड़ा भरी नुकसान है एक तो हर साल खाद की मात्रा बढ़ानी पड़ती है, खर्चा बढ़ता है दूसरा हर साल पानी की मात्रा बढ़ानी पड़ती है, वो खर्चा बढ़ता है और जहाँ पानी निकालने के लिए बिजली नहीं है, वहाँ डीजल पंप चलाना पड़ता है तो डीजल का खर्चा बढ़ता है, और डीजल कभी भी महना होता रहता है एक दोमाने में 7 रुपए लीटर मिलता था डीजल अब 35 रुपए लीटर 2-4 दिन के बाद ये 40 रुपए लीटर होने जा रहा है फिर वो सकता है साल डेर साल में 100 रुपए लीटर हो जाए किसान कहां जाएगा मर जाएगा वो तो डीजल का खर्चा करते करते और फिर एक और नुकसान होता है कि यूरिया डियेपी जब हम खेत में डालते हैं तो मिट्टी में ये केमिकल गुल जाते हैं और मिट्टी में गुल गए तो पौदे की जड़ में आ जाते हैं पौदे की जड़ से पौदे के तने में आ जाते हैं पौदे के तने से पौदे के फल में आ जाते हैं, पौदे के फल में आ जाते हैं, तो फिर वही फल हम खाते हैं, हमारे शरीर में आ जाते हैं, और हमारे शरीर में अगर ये जहर आ गया, तो हमारी माताएं तो पूतना हो जाती हैं, आपने पूतना की कहानी सुनी, क्रश्म को जहर पिलाने के लिए आई थी आज हमारी माताओं के दूद में जहर आ चुका है अपने अपने बच्चों के लिए वो पूतना की स्थिती में हैं आज हमारे देश की कई संस्थाओं ने माताओं के दूद का परिक्षण करवाया है तो माताओं के दूद में वो सारे केमिकल है जो यूरिया में है माताओं के दूद में वो सब केमिकल है जो कीप नाशक दबाओं में है क्योंकि भोजन हम कर रहे है भोजन के साथ वो शरीर में जा रहे है और यही केमिकल है जो आपको कैंसर पैदा करवा रहे है जो आप में diabetes दे रहे है जो आप में hybrid pressure दे रहे है hypertension दे रहे है 148 किसम की बीमारिया इन जहरों से पैदा होती है इसलिए किसानों को समझाओ कि ये urea dap का जहर एक तो विदेशी है ये बंद करो दूसरा ये शरीर को नुकसान देता है इसलिए बंद करो तीसरा ये पैसे का नुकसान करता है इसलिए बंद करो तो किसान पूछेंगे भाई क्या करें तो उनसे को गोबर का खाट डालो अब किसान क्या पूछे भाई आपको सबसे पहले उन कहेगा गोबर के खाट से तो उत्पादन नहीं होता तो उससे काओ गोबर के खाद से भी उत्पादन बहुत अच्छा होता है यूरिया डियेपी से जितना नहीं होता उससे तो जादा गोबर के खाद से होता है मैं तो पिछले 12-13 साल किसानों के बीच में काम करता रहा महराश्ट और करनाटक में आप आईए वहाँ देखिए, ہज़ार पिखानों किसानों ने यूरिया डियेपी बन करके गोबर का खाद दालना शुरु किया है और जिस किसान के यूरिया डियेपी के खेत में वेंक एकड़ में 20-25 मीटरिक टन गनना होता था आज उस किसान के खेत में गोबर का खाट डालने से 90-100 मीट रिक्टन गन्ना हो रहा है कम नहीं होता है जिन किसानों के खेत में यूरिया डियेपी डालने से एक एकड में 12 कुंटल गयों होता था आज उनके खेत में गोबर का खाट डालने से 20 से 22 कुंटल गयों हो राट जिन किसानों के खेत में यूरिया डियेपी डालने से 1 एकड में 2 कुंटल कपास होती थी आज उनकिसानों के खेत में गोबर का खाट डालने से 7 कुंटल एकड का कपास हो रही है ऐसे एक नहीं हजारों किसान है मारास्ट में करनाटक में थोड़ा अगर चलेंगे तो 36 गड़ में बहुत किसान है 12 साल मैंने बहुत काम किया किसानों के बीच जा जाके उनको ये सब सिखाए गुबर की खाथ से उत्पादन जादा मिलता यूरिया डियर पी की तोनला क्यों मिलता है वो जानना चाहिए बहुत बढ़िया बात है जो आप जान लो तो आप किसानों को समझा सकT गोबर की खाट जब हम खेट में डालते तो होता क्या है गोबर जो है ना कई तरह के जीव जन्तुओं का भोजन है यूरिया जो है वो भोजन नहीं जहर है आपके खेट में एक जीव होता है जिसको केचुवा कहते केचुई को किसी दिन पकड़ना और हाथ पर रखना और इसके उपर यूरिय डाल देना दो चार गाने यूरिय डालोंगे वो तड़पना शुरू हो जाएगा और एक मिनट में मर जाएगा हम जब खेत में टनों टन यूरिया डालते हैं न करोनों केचुए मार डाले हमने यूरिया डाल डाले और केचुए क्या करते हैं केचुए मिट्टी को नरम बनाते हैं पोला बनाते हैं और उबजाओ बनाते हैं केचुए का काम क्या है उपर से नीचे जाना नीचे से उपर याना पूरे दिन में वो तीन चक्कर नीचे उपर के लगाता है नीचे जाएगा फिर उपर आएगा फिर नीचे जाएगा फिर उपर आएगा अब केचुए जिंदा है तो नीचे जाएगा फिर उपर आएगा के चितरों में से نीचे एक एक बूंण नीचे रिते वुए तल में जमा होता है माने water recharge का दुनिया दुनिया में सबसे जबरजस्त काम कोई करता है तो केचुआ करता है और यूरिय के कारण यह मर जाता है इसलिए यूरिया डालना माने किसान के लिए आत्मत्या करने के बराबर है जिस किसान के खेत में यूरिया डलेगा केचुआ मर जाएगा केचुआ मरा तो मिट्टी में उपर नीचे कोई जाएगा नहीं तो मिट्टी कठोर होती जाएगी, कड़क होती जाएगी मिट्टी और रोटी के बारे में एक सब्सक्राइब है कि इसको फेरते रहो नहीं तो खतम हो जाती है रोटी को फेर ना बंद करो जल जाती है मिट्टी को फेर ना बंद करो पत्थर जैसी हो जाती है मिट्टी को फेरने का मतलब समझते है उपर की मिट्टी नीचे, नीचे की मिट्टी उपर, उपर की नीचे, नीचे की उपर ये केचुआ ही करता और कोई नहीं कर सकता केचुआ तो किसान का सबसे बड़ा दोस्त है मैंने इसका हिसाब निकाला था एक केचवा साल बर अगर जिन्दा रहे तो 36 मीट्रिक टन मिट्टी को उठक पटक कर देता है उपर से नीचे नीचे से उपर एक केचवा साल बर में और उतनी ही मिट्टी को ट्रैक्टर से उलट पलट करना पड़े तो कम से कम 100 लीटर डीजल खर्च होता है और 100 लीटर डीजल 3600 रुपए का आता है माने एक केचवा हर आदमी का 3600 रुपए बचा रहा है ऐसे करूरों केचवा हैं पता सूचो कितने 1000 करूरों रुपए बच रहे हैं इस देश इसलिए गोबर का खाट डालने से फाइदा क्या होता है रासा है नहीं खाट डालो केचवा मर जाता है गोबर का खाट डालो केचवा जिन्दा हो जाता है क्योंकि गोबर केचवा का भोजन है केचवा को भोजन मिले तो वो अपीस जंसन क्या बढ़ाता है और इतनी तेज बढ़ाता है कि कोई नहीं बढ़ा सकता बारे सरकार कहती है हम दो हमारे दो केचुवा नहीं मानता उस बात को एक Alec Kेचुवाद पचास पचास हजार बच्चे पधा करके मरता है पचास पचास हजार उए जाती का केचुवा तुम आने देखा एक लाख पैदा करता बच्ष साथ तो वो एक जिंदा है उसने एक लाग पैदा कर दिये अब वो एक लाग एक लाग पैदा करेंगे करूरों केजुए हो जाएंगे अगर गोबर डालना शुरू किया और केज हुए जादा होंगे तो मिट्टी फिर उलेट उलेट होने लगेगी मिट्टी में छिद्र बनने लगेंगे तो बारिश का जितना भी पानी गिरेगा सब मिट्टी में आ जाएगा और पानी मिट्टी में गया तो नदियों में बेकार नहीं बहेगा तो बाल नहीं आएगी तो समुद्र में फालतू पानी नहीं जाएगा इस दूश का करूरों करूरों रुपई का फाइदा हो जाएगा इसलिए आप किसानों को समझाओ गोबर की खाट डालो फिर कुछ किसान कहेंगे जी उत्पादन होगा क्या उनसे कहना गारेंटी मेरी गारेंटी बारस्वाईमान ट्रस्ट की थोड़े दिन में बारस्वाईमान ट्रस्ट की तरफ से हम किसानों को कहेंगे कि आप बिंदास गोबर की खाट डालो गारेंटी हमारी एक ग्राम भी उत्पादन कम नहीं होगा कैसे कम नहीं होगा डालने का तरीका है डालने का तरीका क्या है अभी किसान गोबर कैसे डालते हैं गोबर डालते हैं वो घुरा है घुरा गाउं में कच्रा डालने का वहां गोबर इकटा करते हैं छिर महीने आठ महीने साल बर वो सुखता रहता है और सुख सुख के उसकी सारी ताकत निकल जाती फिर वो सुखा हुआ गोबर हम डालते है इससे उत्पादन जादा नहीं आता गोबर को हमेशा गीला डालना चाहिए ताजा डालना चाहिए गोबर को अगर पानी में गोल के डालो ना तो वो ही तीन गुना ज़्यादा फाइदा करता है तो खिसानों को ये समझाओ कि गोगर को सुखार के खेट में ना डाले उसको पानी में घोल के डाले तो कैसे घोलेंगे पानी में उसका फॉर्मूला लिख लोआ और जो जो गाओं में जाने वाले कारी करता है ये सब किसानों को आप बोलो कितना वेवर डालना है कितना पानी उसमें मिलाना है कितने बीगे के लिए काम मिलाना है उसको अब आपको मैं एक मोटी सी बात बता देता हूँ एक एकर एक एकल माने डाई वीगा पाच वीगा नहीं डाई वीगा तो एकल डाई वीगे का हिसाब जोड़ कर बताता हूं एक किसान को एक बार में एक एकल फसल के लिए कितना गोबर डालना पड़ेगा गीला करके डालेंगे तो दस किलो गोबर बस 10 किलो गोबर, एक एकड़ के लिए, डालना कैसे है, लिख़ो 10 किलो गोबर, फिर इसमें चाहिए 10 लीटर मूत्र, जिस जानवर का गोबर उसी का मूत्र, गाई का गोबर तो गाई का मूत्र, बैस का गोबर तो बैस का मूत्र, बैल का गोबर तो बैल का मूत्र, अब आप बोलोगे गोबर तो इकठा कर लेंगे मूत्र कैसे इकठा करें जानवर जो मूत्र देते है न जहां पर आप जानवरों को रखते हो वहां पर पत्थर वत्थर लगा के एक छोटी सी नाली बना लो और उसमें ढाल लगा दो जितना भी वह पेशाप करेंगे वह नाली में आ जाएगा नाली के आगे खड़ा खुद दो वह सारा उसमें जमा हो जाएगा फिर वो लिलो और मैं आपको एक अच्छी बात बताता हूँ जानवरों के मूत्र की कोई एकस्पारी डेट नहीं है एक साल, बे साल, तीन साल, पाच साल, दस साल, बीस साल, पचास साल, खराब ही नहीं होता तो चिंटा करने की बात ही नहीं है तो एकटा होता रहेगा खड़े में डालते रहो तो दस किलो गोबर, दस लीटर मूत्र ठीक है फिर इसमें मिलाना है लगबग एक किलो गुड़ आदे से एक किलो गुड़ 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 तो आप सब जानते हो एक तो गुड़ होता जिसको आप खा लेते हो एक तो गुड़ ऐसा होता जिसको जानवर खा लेते हैं और एक गुड़ ऐसा होता जिसको कोई नही खा सकता गीला गीला पुराना पुराना काला काला वो गुड़ खेत के बहुत कामका है जो सबसे घटिया गुड़ है जिसको ना जानवर खा सकते हैं ना आपका वो खेत के लिए बहुत कामका है तो गुड़ ले लो आदे से हेक किलो गोबर हो गया मुत्र हो गया गुड़ हो चने की दाल सुयाबीन की दाल खेषरी-खेषरी की दाल कोई भी दाल एक किलो उसका आटा चार जीदे हो गई कोबर, कोई मूतर गुर्व, डाल का आटा और इसमें डालनी है एक मुठी मिट्टी एक मुठी में आदा किलो या पॉन किलो तक मिट्टी आती है मिट्टी कहां से लानी है आपके खेवत के आसपास अगर पीपल का कोई पेड़ है बरगत का कोई पेड़ है तो उसके नीचे से खोद लो मिट्टी पीपल के पेड़ के नीचे की या बरगत तो पीपल और बर्गत के पेड़ के मिट्टी में जीवानों सबसे जादा होते हैं, यही जीवानों खेत को चाहिए, तो मिट्टी लोली, पांच चीज़ें हो गई, गोबर दस किलो, मूत्र दस लीटर, गोड लगबग एक किलो, दाल काटा एक किलो, और मिट्टी लगबग यह पांचों चीज़ों मिला दो, गोल दो, हाथ से गोल लेना खराब नहीं होंगे हाथ, नहीं तो बेंडे से गोल देना, एक ड्रम में गोल लेना, प्लास्टिक की ड्रम में गोल लेना, नहीं तो लोह की ड्रम में गोल लेना, प्लास्टिक का होगा तो अच्छा लोह वाल पानी कितना मिलाना है जितना गोबर था उसका दस गुना पानी दस गुना कम से कम 100 लीटर पानी 10 किलोग ओबर तो 100 लीटर पानी और ज्यादा से ज्यादा पानी मिला सकते हैं तो 200 लीटर तो सौ से दो सो लीटर पानी विला लिया अब ये पूरा परसेट गोल हो गया इसको एक एकड़ के खेत में छिड़कना है जैसे पानी छिड़कते हैं न मिट्टी दबाने के लिए ऐसे ही छिड़कना है बस आप इसको छिड़क देंगे तो ये करोणों जीवानों मिट्टी में पहुँच जाएंगे तो मिट्टी में जीवानों की संक्या बढ़ती जाएगी और मिट्टी में सारा खेल खेलने का काम जीवानों करते हैं आपको मालू है जीवानों क्या करते हैं जीवानों सारा काम करते हैं पौधे की जड़को नाइट्रोजन की जरूरत है तो ये जीवानों उपलब्द कराते हैं, पौधे की जड़को कैल्शियम चाहिए तो ये जीवानों उपलब्द कराते हैं, पौधे की जड़को आइरन चाहिए तो ये जीवानों, माने पौधे को बड़ा होने के लिए जित अच्छा होगा उसका उत्पादन अच्छा होगा अब इसमें समय लिख लो कितने बाई डालना कब डालना सबसे अच्छा तरीका यह होता है कि खेट को जब जोतने की तैयारी करें ना जूत है बीज डालने से पहले खेट जुताई होती है ना खेट जुताई करते ही एक दिन डाल दो, आज जुताई की आकन डाल दो जुताई करके डाल दो ये पहली बार ठीक है? फिर इसके डालने के दे तिन दिन बाद या चार दिन बाद या बाश दिन बाद बुआई कर दो है? कितना डाल सकते हैं? बताए ना इसके एकड़ में 200 लिटर वे तो आज में इसको जोत के एक दो दिन में डाल दिया फिर बीज बो दो बीज बोने के 21 दिन में फिर डाल देना आज बीज बोया तो ठीक 21 दिन बाद एक बार फिर डाल देना क्या होता है न बीज मैंसे अंकुरन होता है और अंकुरन होने के 21 दिन तक वो मिट्टी की ताकत से बढ़ता है फिर 21 दिन के बाद वो सूरी की ताकत से बढ़ना शुरू हो जाता है फोटो सिंथेसिस जिसको कहते है प्रकार संशलेशन की क्रिया सूरित आप से खाना बनाना शुरू कर देता तो बढ़ते ही तो और आप मोटी सी एक बात याद रखो कि हर 21 दिन पर दल देना आज डाला, 21 दिन बाद डाला, फिर 21 दिन बाद डाला, फिर 22 दिन बाद डाला तो एक फसल अगर आप समझ लो चार महीने की है तो लगबग पांच बार दालना पड़ेगा कोई फसल छे महीने की है तो साथ-ाथ बार दालना पड़ेगा आठ महीने की है तो तस एक बार दालना पड़ेगा अब इसमें खर्चा क्या है जानवर अगर घर के है तो गोबर फोकट का मूत्र फोकट का गुड मैं कहा रहा हूँ सबसे सड़ा हुआ जिसको फेक देते हैं वो भी फोकट में मिल जाएगा पानी तो गोगट का है थोड़ा दाल वाल लेना पड़ेगा तो उसका खर्चा आएगा लेगिन किसान अगर दाल कदा करता तो वो भी घर की हो जाएगी माने खाथ बनाने का खर्चा लगबग शून ने आएगा महनत लगेगी पूंजी में पैसा कम से कम खर्च होगा और ये खाथ जो तैयार होगी इसमें जबरजस्त क्वालिटी है क्योंकि इसमें केल्शियम बरपूर आईरन बरपूर फॉस्फोरस बरपूर क्या-क्या इसमें है गोबर है गोबर में केल्शियम है आईरन है सलफर है स्लिकोन है कोबॉल्ट है मैगनीशियम है मैगनीज है अठारे सूक्षुम पोशट तब तब तो हमें चाहिए, वो ही मिट्टी को चाहिए, वो सब इस खाद में भरपूर है, यूरिया में नहीं है, यूरिया में कैल्शियम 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 नहीं है, तो पैदे में होगा, पौदे में होगा, तो फल में होगा, फल में होगा, तो बोजन में होगा, बोजन में होगा, तो शरीर में होगा, शरीर में होगा, तो हट्टिया मजबूत, हट्टिया मजबूत, तो शरीर मजबूत, ये सारा साइकलिसी कैलशियम के उस पह, तो ये तो करेगा उसको बरोसा नहीं है विश्वास नहीं है तो उसको कहना कि भाई तुम डालो नुकसान तुमारा नहीं होगा मैंने बहुत किसानों का हिसाब निकाला है खराब से खराब खेत में जब गोबर का खाट डालते हैं न तो गेऊं का उत्पादन पहले साल की तुल्णा में थोड़ा ही कमाता है लेकिन उत्पादन जितना कमाता है उससे जादा खर्चा बच जाता है तो बरावर मामला बैठता है हम यूरिया डियेपी वह खर्चा करते हैं हजारे रुपए का तब उत्पादन लेते हैं यहां खर्चा ही नहीं है थोड़ा उत्पादन कम भी हुआ तो फाइदा ही है नुकसान कुछ नहीं इसलिए किसी खिषान का नुक्सान है और दो-तीन साल लगातार आपने डाल दिया तो उत्पादन बढ़ना शुरू हो जाता है लगातार बढ़ता है और तस बारे साल में तो कई खेत ऐसे हैं जहां उत्पादन सीधू डबल हो जाता है 100% की बढ़ोत्तरी हो जाती है नहीं झानने की जरुरत नहीं है इसे ढालो उस में जितना कच्रा है सब खेत में जाने तो क्योंकि कच्रे में जीवारों की संख्या और तेजी से बढ़ेगी चानने की जरुरत नहीं अब आप दाजो के कैसे यह प्रशन है तो उसके लिए चार विधी है पहली विधी है कि सीधे डबा दो और चुड़काओ करो खेत पे बरो और चुड़क दो अब कहोगे जी खेत बहुत बढ़ा है ये तो नहीं चल सकता तो दूसरा तरीका बताता हो खेत में पानी लगाते हैं ना पानी में डाल दो नाली में से पानी जा रहा है ना एक टंकी में भरके ये खाद रख दो उसमें नल लगा दो टोटी खोल दो टपक टपक पानी में गिरता रहेगा खेत में चला जाएगा ये दूसरा तरी तीसरा तरीका ये है कि अगर किसी के घर में जानवरों की संख्या जादा है तो गोबर जादा होगा उसके पास तो थोड़ा सा गोबर तो इसमें इस्तेमाल हुआ बचे हुए गोबर का क्या करेंगे तो बचा हुआ गोबर अगर सूखा है तो उसको इसी में डाल देना 15 दिन के बाद 200 लीटर पानी मिला के तो वो गोबर भी गीला हो जाएगा गीले गोबर के लड्डू बना लो और लड्डू को खेत में फेक दो तो खाथ पहुँच जाएगा और एक तरीका है खेत में से मिट्टी खोद लो मिट्टी में ये पूरा गोल मिला दो मिट्टी कीली हो गई मिट्टी के लड्डू बना लो लड्डू को खेत में फेक दो तो खाथ पहुँच जाएगा तो पानी के साथ दे सकते हैं चिलक के डाल सकते हैं गोबर या मिट्टी को लड्डू बना के डाल सकते हैं और एक आखरी तरीका है इस्प्रे मशीन अगर अपने पास है तो उसका आगे से नौजल निकाल दो नौजल निकाल दो फिर उससे इस्प्रे कर दो अब इसमें ध्यान है रखना है कि ये फसल पे स्प्रे नहीं होगा ये जमीन पे होगा मिट्टी पे होगा फसल पे डालने से फाइदा नहीं मिलेगा मिट्टी में डालना है इसको तो अगर फसल उची है तब कैसे डालेंगे तब तो पानी लगाओगे तब ही डालना सबसे अच्छा है इसमें एक तरीका यह है कि खेत का मुआना होता है ना जहां से पानी गुस्ता है वहाँ एक आदमी को बिठा दो डपा लेके पटकता रहेगा उसमें पानी के साथ जाता रहेगा और पानी के साथ पूरे खेत में बरावर मात्रा में जाता है और रिजल्ट उपला जो भी कहते हैं उसको जलाते हैं जलाने के बाद राख निकलती है ना वो राख इकटी कर रो और ये घुम राख मिला दो और फिर लड़ो बन जाएंगे फिर खेट में छुड़क दो तो इसका तो जबर्जस्त उत्पादना आता है क्योंकि यो राख है ना इसमें कई क्यमिकल अत्रिक्त हैं जो गोबर और वह मुत्र से भी जादा है तो ये तरीका समझ में आ गया हर 21 दिन पर डालेंगे चार महीने की फसल है तो पाच-छे बार डालना पुड़ेगा छे महीने है तो साथ-अच बार इसी तरह से पूरी खेती होती रहेगी गोबर किसी भी ज अनवर का ठीक है और आदा आदा मिले तो वो भी चलेगा गाए का आदा ले लिया वैस का आदा किसी के पास गाए नहीं हो किसी के पास बैस महीं हो एक एक गाए एक बैस और खेत बड़ा है तो आदा आदा सब मिक्सिंग करके चलेगा बस एकी सावधानी रखना कि जो जो तो वो देशी गाय हो तो अच्छा होगा जर्सी का फाइदा पूरा नहीं करेगा और जर्सी का ही गोबर है तो उसमें देशी का मिला लेना नहीं तो कोई फाइदा नहीं करेगा जर्सी गाय है उसका गोबर है उसमें देशी गाय का एक दो किलो गोबर मिला लेना वो वैसे ही काम करता है जैसे सौ किलो दूद में एक चमज दही डालो तो पूरा दूद दही हो जाता है वैसे ही सौ किलो जर्सी गाय के गोबर में एक किलो देशी का डाल दो तो देशी गाय जीवाणों अपनी संख्या अपने आप बढ़ा लेते और धीरे धीरे मेरे बात मानो तो जर्शी गाय बेचते जाना बेची लेते जाना है क्योंकि यह जर्शी गाय के दूद में डम नहीं है आपको मालूम नहीं है दुनिया में भारत को छोड़ कर जर्शी गाय का दूद कोई देश नहीं पीता डेनमार्क में सबसे जर्शी गाय है डेनमार्क में दूद ही नहीं पीते क्यों नहीं पीते कैंसर होने की संभावना है जर्शी गाय के दूद से गुटनों का दर्द तो तुरंत हो जाता है बड़ी बड़ी बीमारिया होती है और जर्सी गाय को एक खतरनाग बीमारी होती है mad cow disease उस बीमारी के चक्कर में दूद भी उसका प्रदूशित होता है इसलिए जर्सी का दूद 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 कोई नहीं पीता तो जर्सी गाय बेच के देशी लेते जाना बैस हो तो उसका तो चल जाएगा बैल का चल जाएगा अब एक आखरी चीज और बता दूँ उसको आप लिख लो ये तो हुआ खाद अब किसान कहेगा कीड़ा लग गया तो कीड़ा लग सकता है ना तो उसका भी एक फार्मूला लिख लो कीड़ा अगर लगता है कीट लगता है तो उसकी दवा भी हम खुद बनाके चिड़क सकते हैं पैसा खर्च करने की ज़रूरत तैं कीड़ा मारने की दवा कैसे बनेगी बीस लीटर जानवरों का पेशाब ले लो गाय का बैल का भैस का बीस लीटर ठीक है यह विक एक हर के लिए बता रहा हूँ पिर इसमें धाई तीन किलो नीम के पत्ते की चट्नी डाल देना नीम के पत्ते की चट्नी, नीम का पत्ता है, पीस के चट्नी बना के डाल देना, डाई तीन किलो, और आक्रा, आक्रा के पेड के पत्ते की भी चट्नी डाल देना, डाई तीन किलो, आक्रा, आक कहते हैं, आक, कुछ लोग अकववा कहते हैं इसको, आक, आक्रा, अकववा, हाँ वह हनवान जी पर चडाते हैं जिसमें सफ़े सफ़ेद दूथ निकलता है और एक तीसरा पत्ता है सुनों सुनों भारी एक तीसरा पत्ता है दुशरम गुशरम जो है न अक्सर गाओं में घुश दूनों तरफ किनारे-किनारे लगा रहता पान के जैसा पत्ता बैगनी लिए बेड़ेदन का फूल आता है उसमें ना खुश्बू होती है ना कुछ होता है बिना पानी के बिना बीच के होता है इसलिए बेशरम कहते है तो दो ड़ाई किलो ले लो और एक पत्ता है आपके गाओं में अगर मिले तो सीता फल का पत्ता शरीफा जिसको कहते हैं सीता शरीफा उसका पत्ता दो डाई किलो ले लो और गाओं में मिल जाए ना तो वह घास आती है ना Congress घास उसको चटनी बना के डाल दो डाई किलो और इसमें थोड़ा सा खुब तीखी लाल मिर्चो हरी मिर्चो तुम्हें पीस के डाल दो डाई 300 gram लेसुन पीस के डाल दो आदा किलो के करीब तना के अधिर गास वही वही और मैं आपको एक मोटी सी बात बताता हूं वह याद रखो जिन जिन पत्तों को गाए में ही खाती फिर से सुनो जिन जिन पत्तों को गाए में ही खाती और आपके गाओं में उपलब्द है वो सब पीस के डाल दो इसको गाए को खिला के देख लो खा रहे हैं तो नहीं डालना नहीं खा रहे हैं तो पीस के डाल देना है मोटी बात याद रखो तो तीन चार तरह के पत्ते डाल दिया थोड़ा लैसुन डाल दिया थोड़ा मिर्ची डाल दिया बीस लिटर मूत्र में डाल लाना है गरम करना उबाल के ठंडा कर लो ठंडा करके 200 लीटर पानी मिला दो अब ये दवा तैयार हो गई कीट नाशक इसको इस्प्रे कर दे किसी भी फसल पर तो 48 गंटे माने 2-3 दिन में सार कीट खतम कर देता है एक पैसे का खर्चा नहीं होता बाजार से कुछ नहीं लान 村 पर बंद कराना है तो कीट नाशक धवा बनाने का आपको मालब खात बनाने का का मालूं अब यूरिया डियपी औरंडो सल्फान गाओं गाओं से हमें बंद कराना है 480,000 करोड किसानों का बचाना है 2000,000 करोड रुपई खान बचाना है ये दोलों मिला दे तो करीब 78 ला करोड का अगर तक्के स्वदेशी वाले लोग हो जाएं तो इंपोर्टेट चीज़ें भी बंदो सकती हैं 14 लाग करोड का फाइदा माने इतना बड़ा फाइदा हम पूरे देश को दे सकते हैं अपने स्वदेशी आंदोलन और अभ्यान से इसलिए स्वदेशी आंदोलन और अभ्यान को गाओं गाओं जाके चलाना है और आपको इसके लिए उस जमाने में लोकमा नितिलक ने जैसा परिश्रम किया महात्मा गांदी ने जैसा परिश्रम किया विपिंचंद्रपाल ने जैसा परिश्रम किया और करांतवीरों ने जैसे परिश्रम किया वैसा ही परिश्रम आपको करना है ताकि क्या होगा जैसे आज हम लोकमान तिलक का नाम याद रखते है अपने डेश के लिए अपनी सब्विता के लिए अपनी आजदी के लिए वैसे ही आपका नाम आने वाली पीडियां याद रखेंगी इस डेश के दूसरे स्वद्रिशी आंदोलन के लिए ऐसा कहकर पार आपका आरव्यप्त करता हूं बहुत-Bहुत आपके दन्यवाद देता